हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग और आज है सटरडे और मैं बहुत दिन बाद आज ब्लॉगिंग कर रहा हूं और तीन-चार दिन बाद आज नेट चाल हुआ है राजस्थाम में अधैतुर की जो गटना थी उसके बाद में आज नेट चाल हुआ है तो तीन-चार दिन से लोग भी परिशानते मेरा दाखेर आफिस चल रहा था तो मुझे प्रॉब्लम कोई नहीं थी और मैं ब्लॉग भी नहीं बिना पा रहा था इसलिए 8 दिन से मैंने कोई ब्लॉग नहीं है तो मैंने सोचा चलो आज एक ब्लॉग सूट किया जाए और आज मौसम बहुत अच् बढ़ने यहां पर हल्की सी बरसात होती है कुछ होता है तो लाइट जिल जाती है लेकिन अभी लाइट आ रही है और आज तो बच्चा भी जल्दी चख चुका है क्यों कि इता जल्दी कभी नहीं जगता जब मैं आफिस जाता हूं साड़े आट नौ बजे के करीद तभी जखता है और आज ते बच्चा भी जग चुका है बच्चे सिंपलाते है आपको इदर हो इसको मिया पर नीचे बैठा रखा है और यह जख के खेल रहा है कि यह जल्दी जग चुका है चलो अच्छी बार जगना आत्की जल्दी है कि यह जल्दी जग कर रहे हैं तो यह अलग रिएक्ट कर रहा है वागी पहले जैसे डेली बनाते रहें तो एविच्वल हो गया था तो आपको बाहर का व्यूद कता हूं मैं थोड़ा सा बरसात किती तेज हो रही है यह देखो बरसात चल रही है यहां पर मैं यह बाइक भी कल बाहर खड़ी रही तो बाहर ही खड़ी वीजे और रोड पर पानी बढ़ा हुगा एक दम यह बाइक तक पानी आ रहा है रोड पूरा पानी ना डूब रहा है और इस देखो जानवर अधर कैसे सारा लेकर ना रही है तो आज बूद वाले गंपशाग आए तो ना इस दुद्वाल आए तो चाय होना है तेकिन बरसात की वज़े से बोबी फिले हो गया है और नी तौज अब बूरा लेक आएगा और बारिश वाली तावाली तब हम चाय पींगे एक आतरक वाली बरसात की ताइम पे अधरेक वाली चाय पीने का लगी मज़े होता है उससे खोड़ी सी गर्मी है जासी और अच्छा लगता है बर्सा आपको देख से दूए चाय पीना देखो बच्चा खिलाओने के साथ खेल रहा है खेलो खेलो ती जल्दी जगके एक का जाओ मैं इसकुल या वह तो जाओ है किसे का इसे माइल पास कर रहा है किसे माइल पास कर रहा है यह सई टायम में अपने जगने का यह ना अरे दोस्तों अभी हमारा ब्रेकफास्ट बन गया है पोए गर्म गरम पोए खा लेते हैं और बच्चू और यह मेडम अब अब अच्छा वराया आस तो मैं अभी नादो के रेडियो हो चुक हम अफिस के लिए और अभी दूदवाल अभी तक नहीं आया है दूदवाले कंते शार करते करते एक गंटा होए है तो मैं सुझ चलो अपना काम तो किया जाए तो अभी पोए तो बना लिए और पोए अब में चाय रेडी कर दिये और चाय पी गए फिर ऑफिस निकलेंगे एक बाहर वेटके थोड़ा बरसात का अनन लेते हैं और चाय पीते है घरमा घरम है जाए फिर अफिस निकलता है अब जश्ट में निकल नहीं रहाता बैग उठा लिए तो मैं चलो अब चाय पी गई किलते हैं मौसा में इता अच्छा हो रहा है था दोस्तों आज तो सुबह से ही बहुत अच्छी बरसात हो रही है लगबग चार पांच बज़े से रुक रुक के और ड्राइविंग में काफी मज़ा आ रहा है और रोड विल्कुल एक दम अधम तुनसान रोड है खाली तो अराम से ड्राइविंग करने में मज़ा रहा है क काफी और अभी में आफिस पहुंचने वाला हूँ चार पांच किलोमेटर दूर हो रहा है तो खेत बिल्कुल एकदम पानी से बरे हुए लवाला और अलकी बरसात चल रही है बहुत अच्छा मज़ा आ रहा है एकदम ऐसा लगए कहीं ट्रिप पे जा रहा है गूमने के लि अच्छा के बच चुके हैं साथ और अभी मैं ओफिस से आया हूँ थोड़ देर पहले आज 6 बज़े निकलाता ओफिस से और आज तो बरसात की वज़े से काफी अच्छी ठंड़क हो रही है बहुत अच्छी बरसात हुई आज दिनवर काफी अच्छी बरसात रही और अभी शाम के टाइम पर मौसम खुल गया और अभी हम चत पर आ चुके हैं और चाय बना लिए अधर चाय रखी विए पानी की बोटल और ब्रेड साथ में और बच्चे को भी लिया है अधर मैडम यह बच्छा सो रहा है अधर मौसम काफी इच्छ हो रहा है तो एक दम तंडग हो गिए लगवा निसवीश डिग्री टेंपरेचर हो रहा है जैसा अपने एसी को कर रहे है इस तरह कर टेंपरेचर हो रहा है तो अभी चाय पी लेता है घरमा करम और देखो बच्चे को कैसे एक्टिविटी कर रहा है एक अधम कोशी हो रही है है तो दोस्तों अभी बत चुक है शाम के आठ अब पूजा पाट कर लेते हैं और खाने की तैयार करें मैडम तो आज की ब्लॉग को हम यही समाप करते हैं आप तो ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करें बताना और चैनल पे नई वोट चैनल को और चैनल को सबस्टारख कर दो कि अजाए।